अनार के फूलों की सेटिन के लिए मधुमक्खियां बहुत महत्वपूर्ण कीत हैं। यदी खेत में मधुमक्खिया नहीं हैं, तो इस वीडियो में हम देखेंगे की उन्हें खेत में कैसे आकरशित किया जाए। सबसे पहली चीज जो हमें चाहिए वह है चाच 2-4 लीटर, यदी है तो भीगोना अच्छा है। दूसरी चीज जो हमें चाहिए वह है दालचीनी पाउडर 200-300 ग्राम और इसे रात भर भीगो दे। तीसरी चीज जो हमें चाहिए वह है गन्ने का रस। जिसे हम शाम को ला सकते हैं और आप सुबह के समय इसका उप्योग कर सकते हैं। फिर चौथी वस्तु हमें 200 से 400 ग्राम तक जैविक गुर चाहिए। यह अच्छा है। सुबह उठते ही इन सभी को आवश्यक तानुसार मात्रा में पानी मिलाकर अच्छी तरह मिला लें। इनका छिरकाव खेत के चारों तरफ अंतिम पंक्ती में या सीमा पंक्ती पर करें। यह छिरकाव सुबह 6 बजे से पहले करना चाहिए। साथ ही यह छिरकाव लगातार 3 द में डालें और पूरे खेत में कुछ स्थानों पर रखें। जैसा की साथ ही किसानों और मार्ग दर्शकों ने सुझाव दिया था। मैंने यह किया है। और अभी भी मधुमक्खियों को देखना बाकी है। कराना बाकी है।